क्या नाम बेटा? करो सब करो।
स्वामी, मेरा नाम Harbans sama, Jalalabad जिला fazilka से हूँ और मेरा वेट 2006 से 101 किलो था।
Harbans sama fazilka से। हाँ, 101 पूरी century लगा रखी थी।
मैंने पहली बार Swamiji Maharaj को Aastha channel पर देखा और इतना मैं, मुझे जो मोटिवेट मिला कि मैं उसी दिन से स्वामी जी के साथ साथ Aastha channel पर योग करने लगा और ढाई घंटे लगातार करता रहा।
5 से 7.5 रुका ही नहीं बीच में। बोले बाबू जी कहते रुकना नहीं। एक किसान से किसी ने पूछा, बोले भाई गन्ना पै-, कै-, कैसे पैदा होता है? तो वो 5 मिनट तक बोलता रहा, देखा दे पानी, देखा दे पानी, देखा दे पानी। अरे बोले रुक तो जा, एक बात बता दी। बोले रुक गया तो गन्ना सूख जाएगा। <laughs> लंबे लंबे श्वास।
तो 3 महीने में मैंने 25 किलो वेट कम किया
लो, 3 महीने में 25 किलो। फिर
और नेक्स्ट 4-5 महीने लगे 5-6 किलो वेट कम करने।
वो नीचे वाला जब नीचे आ जाते हैं ना तलहटी में, तो नीचे की जो गर्दिश है ना, वो नीचे पपड़ी जम जाती है ना, उसको खुर्च खुर्च कर निकालने में जोर पड़ता है नीचे वाला।
हाँ,
ऊपर वाला तो घटा दिया 25 एकदम। अब कितना टोटल कम हो गया बेटा?
अब 70 किलो से भी आज कम हुआ है, 70 से भी।
अब 70 किलो से भी कम है, 31 किलो वेट जो है नीचे।
हाँ, और स्वामी जी आप 2007 में जिला मुक्तसर और फिरोजपुर में आए थे, तभी से हम वहाँ भी बोले थे और आपने ही ये मार्गदर्शन दिया कि आप योग की कक्षा लगाएं।
हाँ आए थे, आए थे।
तो तभी से मैं Patanjali योग समिति में तहसील प्रभारी रहा और हाँ जी हाँ, रोज कक्षा लगाता रहा और अब जिला fazilka BST प्रभारी हूँ और 700 से ज़्यादा कक्षें मैंने लगाई हैं।
और रोज योग की कक्षा लगा, रोज दूसरों को योग, योग कराता, योग करो कराओ। 700 से ज्यादा कक्षाएं योग के शिविर।
ये मेरे पास ऑन रिकॉर्ड है, जो नहीं ऑन रिकॉर्ड है वो मैं बोल नहीं रहा हूँ।
चलो करो।
और मेरी वाइफ ITP की पेशेंट थी, तो उसके प्लेटलेट सेल्स 800 रह गए थे, सिर्फ 800।
ओ जो होनी चाहिए 4 लाख, 3 से 4 लाख के बीच।
और लुधियाना DMC में एडमिट किया तो वहाँ एक साल तक इलाज चला, स्वर्णजीत कौर।
क्या नाम है उनका? स्वर्णजीत कौर।
और उसके साथ एक भी ऐसा पेशेंट नहीं रहा जो उस वार्ड में था जो बचा हो।
क्यों? हाँ, सारे मर गए। ये लो, क्योंकि जी के प्लेटलेट आ गए किसी के 100, किसी को 200, 500, 1000, क्या करेंगे?
तो कुछ लोगों का मैंने एड्रेस लिया था, तो मैं पता किया तो कोई भी नहीं रहा। कोई 6 महीने जिया, कोई साल जिया, लेकिन ये बात है 99 की, 1999 की।
ओह
और 2007 तक तो मैं किसी Ayurved डॉक्टर से मिला, क्योंकि PGI में भी इलाज चला और उसके क्या हुआ, स्टीरॉयड बहुत ज़्यादा दिया गया।
हाँ, ये आजकल बहुत ठोकते, जिसको देखो उसी को सिगरेट ठोक दे।
और वाइसोलोन, वाइसोलोन प्रेडिकोट नाम की एक मेडिसिन थी जो वेट से डबल देनी होती थी उन्होंने, यही उनका इलाज था।
ये, ये नया मजाक बना दिया।
क्योंकि लुधियाना से मैं PGI Swami ji गया तो वहाँ उन्होंने बोला कि यही तो इलाज है और क्या है।
और क्या है?
तो मैं मायूस हो गया वहां, मैं क्या भी ये तो बहुत खराब बात होगी।
वो सोने जिंदा है कि मर गई पहले बता।
बिल्कुल ठीक है जी, दवाई से उनकी शुगर, हाँ हाँ
हाँ, मैंने कहा वो इंटरव्यू होते होते मतलब पता तो लग जाए, हमारी धड़कन बढ़ा दी इसने, सारे पहुंच गए ऊपर। तो उसकी क्या हालात?
स्वामी बिल्कुल ठीक है, मेडिसिन से 450 से शुगर हो गई थी, इंसुलिन दो वक्त लगता, लगता था, वो पीजीआई वालों ने बोल दिया था।
ओ, वो जब स्टीरॉयड लगा लगा के 450 इंसुलिन, डायबिटीज और इंसुलिन दो टाइम।
हाँ जी हाँ जी।
ओ,
तो फिर योग की शरण में आए तो आज कोई इंसुलिन की जरूरत नहीं है, मीठा खा रही है, खा रही है, खूब आम जिंदगी जी रही है।
कोई इंसुलिन मीठा खाती नॉन डायबिटिक हो गई। और वो, वो क्या है, प्लेट क्या है, प्लेट
वो बिल्कुल ठीक है, प्लेटलेट्स 2.5 लाख से ऊपर है।
अढ़ाई लाख है, लो 800 से अढ़ाई लाख।
हाँ।
जोरदार ताली ठोको सोन के लिए।
वो जो स्वामी जी ने दिनचर्या बताई उसी को फॉलो किया, ग्लो पी रहे हैं डेली, और नीम भी उसके पत्ते भी ले रहे हैं, तुलसी घर में है, एलोवेरा घर में है, ये सब जड़ी बूटी लगा रखी है और उसको लेते हैं।
हेलो, जित हेलो,
तो मेरे बेटे को और मेरे
कितने साल हो गए गिलो पीते?
ग्लोए पीते हैं, हमें 2007 से ही पी रहे हैं जी।
हेलो, 13 साल हो गए और तेरहवीं होने से बच गई। अब ये बेवकूफ कहीं के बोलो गिलोय पीने से नुकसान हो सकता है। अब गिलोय के बारे में बदनाम करो, योग को बदनाम करो, Ayurved को बदनाम करो, सब एक पूरा समूह है। अब वो मतलब एक ही काम करने में लगा हुआ है कि भाई ये बदनाम कैसे किया जाए योग को, Ayurved को। हाँ
तो स्वामी जी मेरे बेटे और मेरा बेटा 16 साल का है और मेरे भाई की, मेरे भाई की पत्नी है, उन दोनों को कोविड हुआ और एक दिन 99 टेम्परेचर आया, मैंने एक भी एलोपैथी नहीं लेने दी, कोरोनिल और श्वासरी वटी अनु तेल इन्हीं का सेवन किया तो उसको कोई किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं आई और 7 दिन के बाद वो नेगेटिव हो गए।
करो ना भाई सब कहाँ कोई एलोपैथी दवाई देनी नहीं दी। अब ये
वो एक किट आई थी, फतेह किट पंजाब में चल रही है, तो वो भी मैंने सेवन नहीं करवाई, उसका भी सेवन नहीं करवाया।
चल बात आई उसको दो अगले को।